हेलो फ्रेंड्स, जय बद्री विशाल। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे चैनल Sparky Shraddha में। तो फ्रेंड्स, आज हम लंच में बनाने जा रहे हैं दाल और चावल। आप लोगों को लग रहा होगा कि इसमें कौन सी नया बात है, दालचावल तो सभी के घरों में बनता है। लेकिन फ्रेंड्स, ये चने की दाल है और इसमें मैं कुछ अलग सा स्वाद का तड़का मैं आ, डाल के फिर मैं आप लोगों को रेसिपी बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स, जिस तरीके से आप लोगों के यहाँ बनता है, एक बार इस तरीके से बनाएँगे ना तो वो अपना वाला बनाना भूल जाएँगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आधी कटोरी दाल लिया है और इसे मैंने छः घंटे पहले भिगो के रख दिया हुआ था। इसको मॉर्निंग ही मैंने भिगो के रख दिया था कि लंच के टाइम मेरा तैयार रहे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा प्याज ले लिया है और इसे मैं बीच से काटने के बाद में छल्ले के आकार में हमें काट लेना है। और लहसुन की कलियाँ हमें नौ से दस कलियाँ हमने यहाँ पर लिया हुआ है। प्याज को हमें छल्ले की तरह काटना है और लहसुन को हमें कूटना है। कूट नहीं सकते हैं तो कोई बात नहीं, कम से कम एक बस ग्राइंड कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इसे मतलब दरदरा टाइप का तो भी काम चल जाएगा। यहाँ पर मैंने कुकर लिया और यहाँ पर गरम होने के लिए रख दिया, उसमें मैंने घी डाला। फ्रेंड्स, ये ओनली घी में ही बनता है, कुकिंग ऑयल का यूज नहीं होता है। तो इसमें जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हमें जीरा डालना है। जीरा जब चटकने लगे फिर उसके बाद में फिर तेज़ पत्ता डालना है, थोड़ी सी हींग डालनी है और इसके बाद में फिर हमें जो छल्ले में कटा हुआ प्याज है उसे डाल देना है। प्याज को हमें बहुत अच्छे से भूनना है। अच्छे से ये एकदम गुलाबी सा हो जाए तब तक हमें इसको भूनते रहना है। फ्रेंड्स, हमें यहीं पर ही सिर्फ छौंक लगाना होता है, बाद में अलग से इसमें कोई छौंक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब प्याज हमारा अच्छे से गुलाबी हो गया है तो इसमें हम जो लहसुन जो कुटा हुआ लहसुन था उसको मैंने डाल दिया है। अब लहसुन को प्याज के साथ में अच्छे से भूनना है। उसके बाद में फिर हमें जो भीगा हुआ चना था, चने की दाल थी, उसको हमें डाल देना है और इसको अच्छे से भूनना है तब तक कि इसमें सबसे ज़्यादा भूनने का जो काम होता है वो दाल का ही होता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखना होगा और इसके बाद में अब हमें यहाँ पर नमक डाल देना है और नमक डाल के फिर अच्छे से भूनना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर दाल का भूनने का काम यहाँ पर बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि इसी से ही स्वाद आता है। ये लहसुन प्याज के साथ में अच्छे से भुन जाता है तो बहुत अच्छा स्वाद आता है। और अब इसमें हमें पानी डाल देना है। फ्रेंड्स, पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि दाल गाढ़ी ही रहती है ये वाली, तो फिर आ, बस उतना ही डालना है कि ना बहुत ज़्यादा एकदम गाढ़ी सूखी सूखी ही बने और ना ही एकदम पानी पानी सा बने। फ्रेंड्स, यहाँ पर देख रहे होंगे कि मैंने पानी ज़्यादा डाला हुआ है क्योंकि बेटा मेरा खाता नहीं है ज़्यादा गाढ़ा, क्या मतलब वो मीडियम भी नहीं खा पाता है, तो थोड़ा सा मुझे पतला ही दाल बनाना पड़ता है। उसके बाद में फिर हमें जब एकदम कुकर बंद करना होगा तो उसमें हमें एक चम्मच गरम मसाला डालना है और डालने के बाद में इसको हमें बंद कर देना है। पाँच छः सीटी आने के बाद में फिर हमें इसे खोल के देखना है। इसको लगभग पंद्रह मिनट तक आराम से आपको पकाना होगा क्योंकि ये चने की दाल है ना, तो थोड़ा सा टाइम लेता है, लेकिन अगर आप अच्छे से सोक करके रखेंगे तो उतना टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पर हमारा दाल अच्छे से पक चुका था और अब हम इसको देख रहे हैं। शुरुआत में जब आप खोलेंगे तो कुछ ऐसा रहता है कि प्याज प्याज ऊपर और दाल नीचे, लेकिन कोई बात नहीं, उसको इस तरीके से आप देखेंगे इस तरीके से कुछ हो जाता है। तो अगर अच्छे से उसमें पक चुका होगा, अगर दाल अच्छे से भीगी होगी तो एकदम से पक चुका होगा। अगर थोड़ा सा चिटकी हुई सी भी अगर लगेगी तो कलछी का सह, के सहारे से कुकर में लगाते हुए ऐसे ही फोड़ते हुए जाना है, फिर दाल अच्छे से ये पिस जाएगा। फ्रेंड्स, एक बार आप लोग इसको ज़रूर ट्राई मारिएगा, बहुत अच्छा ये स्वाद आता है। ये तो हमारे घर की मतलब सबका ये मोस्ट फेवरेट दाल है और इसमें किसी मतलब सब्जी वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, इतना यहाँ सब लोगों को पसंद आता है। तो ये ये एक बार तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हाँ, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर किया कीजिए। तो फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं ना, ये दाल का नेचुरल कलर आया है। इसमें मैंने कोई ना हल्दी डाला है, ना कोई सब्जी मसाला डाला है, कुछ नहीं डाला है। ओनली इसमें सिर्फ गर्म मसाला मैंने डाल दिया हुआ था। यहाँ पर ये देख रहे हैं, ये दाल का नेचुरल कलर आया है।
ये दाल खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है और आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इतनी बार अगर कह रही हूँ तो ज़ाहिर सी बात है कि ये दाल बहुत ही अच्छा बना है। साथ ही अब मैंने चावल भिगो रखा हुआ था तो यहाँ पर मैंने चावल गैस पर चढ़ा दिया, क्योंकि अब हस्बैंड के आने का समय हो गया है तो मैं इस समय फुल फ्लेम करके इसको कर रखी हूँ क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था। अब यहाँ पर मेरा चावल भी बनकर तैयार हो चुका है, क्योंकि मैंने जल्दी जल्दी सारी सीटियाँ दिलवा दी हुई थी, क्योंकि टाइम बिल्कुल भी नहीं बचा था। तो चावल मेरा बिल्कुल पक गया हुआ था। फ्रेंड्स, अब हमारा आज यहाँ का लंच का मेनू आप लोग देख सकते हैं। और चने की दाल, चावल, आम की चटनी और आम, यही हमारा जो एक मिडिल क्लास का होता है तो तैयार है। Okay friend, thanks for watching.